दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में जिस तरह से इंसान की कुंडली को देखकर उसके भविष्य के बारे में जानकारी हासिल की जाती है, वैसे ही Samudrik Shastra में शरीर के विभिन्न हिस्सों के चिन्ह और तिलों के माध्यम से जातक के बारे में पता लगाया जाता है। मित्रों, Samudrik Shastra भारतीय ज्योतिष शास्त्र की ही एक शाखा है। इसमें इंसान के शरीर के तिल, मस्से आकार के बारे में विस्तार से बताया गया है। दोस्तों, शरीर में मौजूद तिल इंसान के बारे में अलग-अलग जानकारी देते हैं। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कि शरीर के इस अंग पर तिल होना भाग्यशाली होता है या अभाग्यशाली होता है। आज के वीडियो में हम जानेंगे, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है ठोड़ी पर तिल। जिन लोगों की ठोड़ी पर तिल होता है, ऐसे लोग जीवन में बहुत सफलता हासिल करते हैं। मित्रों, इनको कम परिश्रम में ही कामयाबी मिल जाती है। वहीं जिन लोगों के नाक के दाहिनी हिस्से में तिल होता है, ऐसे लोगों को जीवन में हर तरह का सुख मिलता है। इन लोगों के पास धन संपत्ति की कमी नहीं होती है। वहीं दोस्तों, जिन लोगों के ललाट या माथे पर तिल होता है, ऐसे लोग काफी लकी माने जाते हैं। दोस्तों, इन लोग मतलब ये लोग आसानी से अमीर बन जाते हैं। दोस्तों, दूसरा पॉइंट है ओंठ पर तिल। जिन लड़कियों के ओंठ पर तिल होता है, ऐसी महिलाएं खुले विचारों और कामुक स्वभाव की मानी जाती हैं। मित्रों, इनको बंधन में रहना पसंद नहीं होता है। इनका स्वभाव चालाक किस्म का माना जाता है। इसके चलते ही ये आसानी से दूसरों से काम निकाल लेती हैं। वहीं लड़कियों के बाएं गाल पर तिल होना भाग्यशाली होने का सूचक होता है। वहीं दोस्तों, अगर पुरुष के बाएं गाल पर तिल है तो ऐसे लोग काफी परिश्रमी माने जाते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा छोटा सा वीडियो जिसमें हमने आपको शरीर के विभिन्न अंगों पर तिलों हो, तिल होने से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।